Hello everyone, my name is Parth and welcome back to my YouTube channel. हमने स्टार्ट किया है, क्या स्टार्ट किया है? Cell biology and biotechnology from SSC class 10 science 2 chapter number 8। आज देखेंगे इसका Lecture 3, जिसमें सिर्फ और सिर्फ बात करेंगे Biotechnology के बारे में। अब ये टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है, तो हम एकदम बेसिक से लेके एडवांस तक जाएंगे, इतना भी ज्यादा एडवांस नहीं, बट हमें स्टार्ट बेसिक से करना पड़ेगा। एंड टॉपिक काफी ज्यादा लंबा है, एक लेक्चर में कवर नहीं होगा, तो हम आज सिर्फ पेज 91 एंड 92 पर आने वाली चीजों के बारे में बात करेंगे। If you are new to channel, SUBSCRIBE करना, शेयर करना, वीडियो को लाइक भी करना। तो चलिए शुरू करते हैं एकदम बेसिक से। देखो, the basic unit of life, earth पे जितनी सारी लाइफ है वो किस चीज की बनी है? सेल की बनी है। सेल के अंदर एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट ऑर्गेनेल होता है जिसको हम न्यूक्लियस बोलते हैं, कंट्रोलिंग सेंटर। न्यूक्लियस के अंदर हमें क्रोमोसोम्स दिखते हैं एंड इन क्रोमोसोम्स को हमने धागे के रोल के साथ कंपेयर किया हुआ है। धागे के रोल के ऊपर क्या लपेटा हुआ है? धागा, thread. And just like that हमारा जो क्रोमोसोम है वो किसका बनता है? डीएनए का बनता है। मान लेते हैं कि डीएनए एक बहुत लंबा धागा है, उस डीएनए को लपेट के लपेट के लपेट के कंडेंस करके क्या बनाया है? क्रोमोसोम बनाया है। तो उस क्रोमोसोम में से अगर मैं ऐसे खींच के धागा बाहर निकालूं तो ये धागा क्या है? DNA. Chromosomes are made up of DNA. ये डीएनए कंट्रोल क्या करता है भाई? तुम्हारा बॉडी का सारा कैरेक्टर्स कंट्रोल करता है। मेरा हाइट है, मेरा स्किन कलर है, हेयर है या नहीं है, कौन से कलर का है, आई कलर, ये सारा कैरेक्टर कौन कंट्रोल किया? डीएनए। लेकिन आपको एक बात बताऊं, डीएनए बहुत ज्यादा लंबा है एंड ये पूरा का पूरा डीएनए कैरेक्टर कंट्रोल नहीं करता है। आई रिपीट, पूरा का पूरा डीएनए कैरेक्टर नहीं कंट्रोल करता। डीएनए के ऊपर कुछ छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, सेगमेंट्स होते हैं। देखो ये जो छोटा छोटा पार्ट है ना, इसको हम क्या बोलते हैं? जीन। एंड जीन कैरेक्टर को कंट्रोल करते हैं। तो इस पूरे डीएनए पर ऐसे बहुत सारे छोटे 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 जीन्स होंगे। हाइट का जीन होगा, स्किन कलर का जीन होगा, हेयर का, आई कलर का, हर एक कैरेक्टर का अलग जीन होगा। सिंपल, सेल के अंदर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम, क्रोमोसोम के अंदर डीएनए, डीएनए के अंदर जीन, जीन कंट्रोल करता है कैरेक्टर। बेसिक याद आ गया। अब मुद्दे पे आते हैं। मान लो कि पूरा डीएनए यहां पर रखा हुआ है। अब साइंटिस्ट लोग ने ऐसे काफी सारे केमिकल्स डिस्कवर किए हुए हैं। कौन से केमिकल्स? एंजाइम्स। साइंटिस्ट लोग ने काफी सारे एंजाइम्स डिस्कवर किए हैं जिसके मदद से हम इस डीएनए को स्पेसिफिक पॉइंट पर कट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं? कट कर सकते हैं। तो मान लो कि मैंने यहां पर एक जीन को कट करके बाहर निकाल दिया, ये जीन मुझे नहीं चाहिए, इसका कैरेक्टर मुझे पसंद नहीं है, तो मैंने उस जीन को एंजाइम के मदद से कट करके बाहर निकाल दिया एंड उसके जगह पर मैं एक दूसरा जीन लेकर आया किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में से, जीन कट करके मैं लेके आया and with the help of enzymes मैं इस जीन को उस कटे हुए डीएनए के अंदर जोड़ दूंगा, लाइक दिस, नया जीन इंसर्ट कर दूंगा डीएनए के अंदर। अब मुझे बताओ जीन क्या कंट्रोल करता है? कैरेक्टर कंट्रोल करता है। अगर मैंने नया जीन डीएनए में ऐड किया, कैन आई से एक नया कैरेक्टर ऐड हो जाएगा। अरे गेम समझ रहे हो? ये जो सेल है, ये जो ऑर्गेनिज्म है, वो एक नया कैरेक्टर दिखाने लगेगा। कितनी इंटरेस्टिंग चीज है। स्पाइडर में से जीन निकालो, इंसान में डाल दो, बन गया स्पाइडरमैन। लिजर्ड में से जीन निकालो, इंसान में डाल दो, बन गया लिजर्ड मैन। लेकिन इतना इजी नहीं है, इतना इजी नहीं है, ठीक है। लेकिन बेसिक समझ में आ गया। इस झोल झपाटे को क्या बोलते हैं? Genetic modification. एक नया जीन हमने डीएनए के अंदर ऐड कर दिया, क्या बोलने का? Genetic modification. अब यहां पर आपको मैं एक मस्त कहानी बताता हूं। ये कहानी आपको सिलेबस में आगे है, लेकिन मैं आपको यहीं पर बता दे रहा हूं सो that आपको बेसिक प्रिंसिपल Biotechnology का समझ में आ जाए एंड इसी प्रिंसिपल पे बेस्ड आगे की पूरी कहानी है, ठीक है। तो अब कहानी सुनो। ये हमारा पैनक्रियास है। पैनक्रियास इंसुलिन नाम का हार्मोन प्रोड्यूस करता है, इंसुलिन। एंड ये इंसुलिन आपके ब्लड के अंदर जो शुगर है उसको बैलेंस में रखता है, कंट्रोल करता है। हमें ये बात पता है। पैनक्रियास के अंदर ऐसे कौन से सेल होते हैं, कौन सा सेल होता है जो इंसुलिन बनाता है, इसके बारे में भी मैंने आपको बताया हुआ है। बीटा सेल होता है, beta cell produces insulin, correct. अब मुझे एक बात बताओ, इंसुलिन प्रोड्यूस करना भी एक कैरेक्टर है, इंसुलिन प्रोड्यूस करना भी एक कैरेक्टर है, मतलब इस इंसुलिन का भी एक जीन न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होगा। दिख रहा है आपको? There is a gene which is responsible for producing insulin, ठीक है। तो हमने क्या किया, एंजाइम के मदद से, टेक्नोलॉजी के मदद से वो जीन हमने कट करके बाहर निकाल दिया, ठीक है। What is this? This is the gene responsible for insulin. इसको हमने कट करके आइसोलेट किया है, सेपरेट किया है। एक बात समझ में आ गई। अब इसको थोड़ा साइड में पार्क करो। सेकेंड स्टेप बताता हूं। हमारे पास एक bacteria है ई कोलाई, इसका पूरा नाम है एस्चेरिचिया कोलाई, एस्चेरिचिया कोलाई। इसका स्पेलिंग हम आगे जाके देखेंगे, अभी सिर्फ इतना याद रखो, ई कोलाई। अब इस ई कोलाई bacteria के अंदर एक सर्क्यूलर डीएनए होता है, आपको दिख रहा है यहाँ पे येलो कलर का सर्कल है, सर्क्यूलर डीएनए, इसको बोलते हैं प्लाज्मिड।
प्लाज्मिड। अब हम इस प्लाज्मिड को इजीली bacteria के बाहर निकाल सकते हैं लाइक दिस, ठीक है। हमने प्लाज्मिड को bacteria के बाहर निकाला। अब हमने वो इंसान का जो जीन था ना, इंसुलिन वाला, वो हमने कट करके यहां रखा हुआ है, देखो ह्यूमन इंसुलिन जीन। अब हम क्या करेंगे, प्लाज्मिड को, प्लाज्मिड का थोड़ा सा डीएनए कट करके बाहर निकाल देंगे, ठीक है, थोड़ी जगह क्रिएट करेंगे एंड हमारा जो इंसुलिन वाला जीन है उसको हम उस प्लाज्मिड के अंदर घुसेड़ देंगे इस तरह से। प्लाज्मिड को हमने मॉडिफाई किया, हमने इंसुलिन वाला जीन प्लाज्मिड के अंदर डाल दिया। अब इस मॉडिफाइड प्लाज्मिड को मैं वापस ई कोलाई के अंदर डाल दूंगा लाइक दिस। अब मुझे एक बात बताओ, ई कोलाई bacteria के अंदर हमने एक नया जीन इंट्रोड्यूस किया, Genetic modification हुआ, तो अब ये ई कोलाई एक नया कैरेक्टर भी दिखाएगा, दिखाएगा ना? कौन सा कैरेक्टर दिखाएगा? किसका जीन था वो? इंसुलिन का ना। तो अब ये ई कोलाई इंसुलिन प्रोड्यूस करेगा। The E coli will start to produce insulin and आज के टाइम में इंडस्ट्री में इसी तरह से इंसुलिन बनाया जाता है यूजिंग bacteria एंड वही इंसुलिन डायबिटिक पेशेंट्स को भी दिया जाता है एज अ ट्रीटमेंट। कहानी समझ में आई? किस तरह से gene modification हुआ समझ में आया? चलो यहां पर आपको एक और मस्त कहानी बताता हूं। इसके पहले हमने bacteria को मॉडिफाई किया यूजिंग द प्लाज्मिड। अब हम यहां पर एक प्लांट को मॉडिफाई करने की कोशिश करेंगे, एक प्लांट के अंदर नया जीन ऐड करने की कोशिश करेंगे। देखिए एक bacteria है, bacteria का नाम है एग्रोबैक्टीरियम टूमीफैसियंस। नाम याद रखने की कोई भी जरूरत नहीं, आपके टेक्स्ट बुक में दिया हुआ नहीं है, मैं सिर्फ आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए ये कहानी बता रहा हूं। एग्रोबैक्टीरियम टूमीफैसियंस, इसके अंदर भी होता है एक प्लाज्मिड, एक सर्कुलर डीएनए। सेम स्टोरी है, उस प्लाज्मिड को हम बाहर निकाल सकते हैं। चलो मान लो कि मेरे पास एक जीन है ऑफ अ डिजायर्ड कैरेक्टर, किसी कैरेक्टर का एक जीन है जो मुझे प्लांट के अंदर डालना है। तो सबसे पहले हम प्लाज्मिड को कट करेंगे इस तरह से, हमारा जो जीन है वो हम प्लाज्मिड के अंदर घुसेड़ देंगे, प्लाज्मिड मॉडिफाई हो गया। फिर उस प्लाज्मिड को हम वापस डाल देंगे हमारे एग्रोबैक्टीरियम के अंदर। स्टेप नंबर वन कंप्लीट। अब ये bacteria खुद का कॉपीज बना सकता है, एक bacteria डिवाइड होगा, रीडिवाइड होगा एंड खुद की बहुत सारी कॉपीज बना लेगा, राइट। अब आपको बताऊं, ये bacteria प्लांट सेल को इन्फेक्ट कर सकता है। क्या कर सकता है? इन्फेक्ट कर सकता है। तो मान लो कि bacteria के आसपास मैंने बहुत सारे प्लांट सेल्स रख दिए। अब ये bacteria प्लांट को इन्फेक्ट करेगा, मतलब क्या करेगा, हमने जो जीन bacteria के अंदर डाला, ये bacteria उस जीन का एक कॉपी बनाएगा एंड उस जीन को वापस प्लांट सेल के अंदर डाल देगा। नहीं समझा?
bacteria जीन का एक कॉपी बनाएगा एंड उस जीन को प्लांट के न्यूक्लियस में डाल देगा। फिर वो जीन जाके प्लांट के क्रोमोसोम के साथ ऐड हो जाएगा, इनकॉर्पोरेट हो जाएगा एंड हमारे प्लांट सेल कैसे हो जाएंगे? मॉडिफाइड प्लांट सेल हो जाएंगे, Genetically modified plant cell. कहानी समझी? हमने क्या किया? हमने पहले bacteria को मॉडिफाई किया, फिर उस bacteria ने प्लांट को इन्फेक्ट किया एंड प्लांट सेल को मॉडिफाई कर दिया। I hope this is clear. ठीक है, अब आगे क्या करना है? अब मुझे पूरे प्लांट को ग्रो करना है ना, किस तरह ग्रो करूंगा? नाइन्थ स्टैंडर्ड में हमने एक टेक्निक सीखी थी, टिश्यू कल्चर। सीखी तो थी, लेकिन आपने कितने अच्छे से सीखी थी ये मुझे नहीं पता। यहां पर मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं। एक पेट्री डिश होती है, एक कांच का डिश होता है। उस पेट्री डिश के अंदर अगार जेल ऐड किया जाता है। ध्यान से सुनना, एक पाउडर होती है, उस पाउडर को बोलते हैं अगार अगार पाउडर। कौन सी पाउडर? अगार अगार पाउडर। उस अगार पाउडर के अंदर पानी ऐड करोगे तो वो एक जेल बन जाता है एंड उस जेल के अंदर हम कुछ nutrients, growth factors, growth regulators, plant के हार्मोन्स, ये सारी चीजें हम उस जेल के अंदर मिक्स कर देंगे। ठीक है, एंड उस जेल को हम पेट्री डिश के अंदर लगा देंगे इस तरह से। जो ऑरेंज कलर का दिख रहा है ना, वो अगार जेल है। एंड उस जेल के अंदर हम हमारे मॉडिफाइड प्लांट सेल को रख देंगे इस तरह। अब आपको पता है प्लांट सेल टोटीपोटेंट होता है। कैसा होता है? टोटीपोटेंट। मतलब एक सिंगल प्लांट सेल भी डिवाइड होकर डिवाइड होकर डिवाइड होकर एक पूरा प्लांट बना सकता है। I repeat, एक सिंगल प्लांट सेल डिवाइड होकर डिवाइड होकर अगर उसको बराबर न्यूट्रिशन मिले, प्रॉपर कंडीशन मिले, तो वो सिंगल प्लांट सेल भी पूरा प्लांट बना सकता है। तो यहां पर क्या होगा, ये प्लांट सेल डिवाइड होने लगेंगे, ठीक है, एंड धीरे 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 करके हमारे पेट्री डिश के अंदर इस तरह से छोटे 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 प्लांट्स बनने लगेंगे। फिर ये प्लांट बड़े होंगे, फिर उनको हम पॉट में ट्रांसफर कर देंगे इस तरह से। अब मुझे एक बात बताओ, वो जो प्लांट सेल थे वो मॉडिफाइड थे, तो हमारे जो प्लांट्स बनेंगे इनके अंदर भी नया जीन ऐड हो गया है, नया कैरेक्टर ऐड हो गया है। तो हमने यहां पे क्या क्रिएट किया, हमने Genetically modified plant क्रिएट किया। ये दो कहानियां समझी। पहली कहानी में bacteria को मॉडिफाई किया एंड दूसरी कहानी में हमने जीएम प्लांट बनाया। जीएम प्लांट मतलब Genetically modified plant. पक्का क्लियर है यहां तक? अच्छा, एक लास्ट कहानी बताता हूं। एक ओपन फील्ड है एंड इस ओपन फील्ड में एक बैल और एक गाय घास चरने आए थे। लेकिन वो जो बुल था ना, वो एग्जॉटिक ब्रीड वाला बुल है। कैसा बुल है? एग्जॉटिक ब्रीड वाला, जर्सी, होलस्टेन सुना होगा आपने। एंड ये जो काव है वो हमारी इंडियन काव है, देसी काव, साहिवाल, डांगी, रेड सिंधी, इंडियन ब्रीड है।
दोनों का स्पीशीज सेम है लेकिन ब्रीड अलग है। शायद यहां पर स्पीशीज और ब्रीड में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। एक सिंपल एग्जांपल लेते हैं डॉग्स का, कुत्तों का। देखो पॉमरेनियन भी कुत्ता है, ग्रेट डेन होता है, जर्मन शेफर्ड होता है, रॉटवाइलर होता है, डॉबरमैन होता है, गोल्डन रिट्रीवर होता है, लैब्राडोर होता है, पग होता है। ये सारे कुत्ते हैं, स्पीशीज सेम है लेकिन ब्रीड्स अलग है, ठीक है, अलग अलग ब्रीड है। तो उसी तरह से यहां पर भी exotic breed and Indian breed, and मान लो कि इनके बीच में हुआ प्यार एंड इनके बीच में कराया जाए रिप्रोडक्शन। तो रिप्रोडक्शन किसके बीच में हो रहा है? Between two different breeds of the same species. मुद्दा पकड़ो, पॉइंट पकड़ो। Reproduction will take place between two different breeds of the same species. इस रिप्रोडक्शन को बोलते हैं hybridisation. क्या बोलते हैं? Hybridisation. एंड इनका जो बच्चा होगा क्यूट सा, ये जो बच्चा है काफ, इसको हम बोलेंगे हाइब्रिड। एंड इसका जो कैरेक्टर्स होगा वो उसके मॉम एंड डैड, मतलब जो एग्जॉटिक बुल था और जो इंडियन काउ थी, उन दोनों के कैरेक्टर्स का कॉम्बिनेशन होकर इसके अंदर आएगा। समझ रहे हो? The hybrid will have the characters of both the parents. थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा पप्पा से आएगा, थोड़ा थोड़ा मम्मी से भी आएगा। समझ रहे हो? पक्का? ये एनिमल में हुआ। ऐसा ही hybridisation हम प्लांट में भी कर सकते हैं। तो मान लो मेरे पास दो फ्लावर्स हैं, सेम स्पीशीज के हैं बट डिफरेंट ब्रीड के हैं, ठीक है। अब अगर इनके बीच में मुझे रिप्रोडक्शन करवाना हो तो मुझे एक को मेल बनाना पड़ेगा और एक को फीमेल बनाना पड़ेगा। लेकिन एक प्रॉब्लम है, फ्लावर के अंदर एंड्रोशियम भी होता है, गाइनोशियम भी होता है, मेल एंड फीमेल दोनों पार्ट्स एक ही फ्लावर के अंदर होते हैं ना। तो मैं फीमेल प्लांट किस तरह बनाऊं? ये लोग क्या करते हैं, इसका जो एंड्रोशियम होता है ना, स्टेमेन्स, उसको कट करके निकाल देते हैं इस तरह से, दिख रहा है? स्टेमेन को काट के हटा दिया। अब हम क्या करेंगे, हमारा जो मेल प्लांट है उसके एंथर में पोलन ग्रेन, देखो वहां पे एंथर में पोलन ग्रेन प्रोड्यूस हुआ है, उस पोलन ग्रेन को हम फीमेल प्लांट का जो स्टिग्मा है उसके ऊपर डाल देंगे। क्रॉस पॉलिनेशन हुआ, करेक्ट। तो अब मुझे बताओ, ये जो फीमेल फ्लावर है उसके अंदर आगे की प्रोसेस क्या होती है, हमने पढ़ा हुआ है ना रिप्रोडक्शन चैप्टर में। पोलन ग्रेन में से पोलन ट्यूब निकलेगी, वो पोलन ट्यूब ओव्यूल में जाएगी, फिर उसके अंदर दो मेल गैमेट्स होंगे, डबल फर्टिलाइजेशन होगा। ये पूरी स्टोरी हमने पढ़ी हुई है। यहां पर ओव्यूल्स जो हैं, ये ओव्यूल सीड में कन्वर्ट हो जाते हैं, ये हमने पढ़ा हुआ है। तो यहां जो सीड बनेंगे, ये सीड कैसे होंगे, हाइब्रिड सीड होंगे। समझ रहे हो? इन सीड को यूज करके अगर मैं एक प्लांट ग्रो करूं तो उस प्लांट के अंदर जो कैरेक्टर है वो मेल एंड फीमेल जो फ्लावर थे उनके कैरेक्टर का कॉम्बिनेशन होगा, और उसको भी हम क्या बोलेंगे, हाइब्रिड बोलेंगे।
तो ये hybridisation की कहानी समझ में आ रही है, एनिमल्स में भी होता है, प्लांट्स में भी होता है। इस तरह से हाइब्रिड सीड बनाया जाता है। क्लियर है? चलिए थोड़ा आगे जाते हैं। अब अगर हमारा basics क्लियर हो गया है, जीन क्या होता है, क्या करता है, bacteria को किस तरह मॉडिफाई किया, प्लांट को किस तरह मॉडिफाई किया, hybridisation क्या होता है, एनिमल में होता है, प्लांट में होता है, हाइब्रिड सीड क्या होते हैं, ये सब हमने basics देख लिया। तो अब आगे की कहानी बहुत ज्यादा सिंपल है, डेफिनेशन से शुरू करते हैं। देखिए, biotechnology is bringing about artificial genetic change. अब ये आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंज क्या है? डीएनए को कट करके, एंजाइम्स की हेल्प से डीएनए को कट करके जीन को बाहर निकाल के नया जीन ऐड करना, इस पूरे झोल झपाटे को आर्टिफिशियल जेनेटिक चेंज बोल सकते हैं। एंड हमने एक और चीज करी थी, hybridisation. वो जो फॉरेन का बुल था, इंडियन काउ थी, उनके बीच में जो हुआ वो क्या था? Hybridisation. एक बात याद रखना, biotechnology में दो चीजें होती हैं, artificial genetic change, genetic modification and hybridisation, ये दो चीजें, ठीक है। These two things are done in organisms for human welfare. Human welfare मतलब क्या? इंसान के भले के लिए। लेकिन इसको हम इंसान के स्वार्थ के लिए या फिर इंसान के ग्रीड के लिए नेचर के साथ खिलवाड़ करना, ऐसा भी बोल सकते हैं। सोचिए इसके बारे में। And anyway, there is a considerable progress in the field of agriculture and pharmacy. Biotechnology को यूज कर कर एग्रीकल्चर में काफी सारी प्रोग्रेस हुई है, and even in pharmacy, medicine industry होती है, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री, वहां पे भी काफी सारी डेवलपमेंट हुई है because of biotech. अब आपके टेक्स्ट बुक में ना बहुत सारे पॉइंट रिपीटेड हैं, दो दो बार आए हैं, तीन तीन बार आए हैं, तो हम थोड़ा उनको हटाकर सीधा मुद्दे पे आते हैं, सीधा पॉइंट पे आते हैं। कौन से मेन एरियाज हैं जहां पर biotechnology यूज करी जाती है? Biotechnology is used in the following main areas. Number one, use of abilities of microbes. Micro organisms के एबिलिटी को हम यूज करके कुछ प्रोडक्ट बनाने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमने पढ़ा है कि मिल्क को कन्वर्ट करके योगर्ट बनता है, चीज बनता है, बटर बनता है, एंड ये कन्वर्जन कौन करता है? लैक्टोबैसिलस। तो यहां पर हम लैक्टोबैसिलस की एबिलिटी को यूज करके मिल्क प्रोडक्ट बना रहे हैं, करेक्ट। एंड ऑल्सो अगर मुझे अल्कोहल प्रोड्यूस करना है फ्रॉम मोलासेस, तो यहां पर मैं ईस्ट को, सैकरोमाइसिस सेरिविसिए, उसको यूज करता हूं। तो हमने क्या किया, हमने माइक्रोब्स के एबिलिटी को यूज करके एक प्रोडक्ट बनाया। कूल। दूसरी बात, use of productivity of cell, काफी सिमिलर सा पॉइंट है। यहां पर भी हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म के प्रोडक्टिविटी को यूज करेंगे। एग्जाम्पल, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबायोटिक। आपको पता है एंटीबायोटिक कौन बनाकर देता है हमें? Bacteria and fungus.
Bacteria and fungus हमें एंटीबायोटिक्स बना कर देते हैं, तो हम उनके प्रोडक्टिविटी को यूज कर रहे हैं, समझ रहे हो पक्का। एंड प्रोडक्शन ऑफ वैक्सीन्स, अब ये वैक्सीन bacteria किस तरह बनाते हैं ये हम अगले लेक्चर में देखेंगे, तो यहां पर इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। वैक्सीन भी हमें bacteria बनाकर देते हैं, कैसे अगले लेक्चर में बताऊंगा। फिर use of biomolecules like DNA and protein in human welfare, एकदम जनरल एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड पॉइंट यहां पे डाल दिया है। डीएनए को हम मैनिपुलेट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, प्रोटीन्स को भी मॉडिफाई करा जा सकता है फॉर ह्यूमन वेलफेयर, हमारे भले के लिए या फिर स्वार्थ के लिए, I don't know. Fourth point क्या बोलता है, development of different plants, different animals and products of desired quality. अलग अलग प्लांट, अलग अलग एनिमल्स को हम प्रोड्यूस कर सकते हैं by gene manipulation, genetic modification. बताया था ये ऑलरेडी हमने बात करी है इसके ऊपर। फिफ्थ पॉइंट क्या बोलता है, production of human growth hormone with the help of genetically modified bacteria. Same story, पहली वाली कहानी जो मैंने आपको बताई, bacteria के अंदर हमने इंसुलिन का जीन डाला तो bacteria इंसुलिन बनाता है। वैसे ही हमारे पास ग्रोथ हार्मोन का भी जीन होता है, ग्रोथ हार्मोन का भी जीन है। उस जीन को अगर हम bacteria के प्लाज्मिड में डाल दें तो वो bacteria मुझे ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन भी बना कर देगा। Are you understanding? Production of growth hormone with the help of genetically modified bacteria. And sixth point, आखिरी पॉइंट क्या बोलता है, use of genetic and non genetic technique. अब Biotechnology में दो टेक्निक हैं, genetic and non genetic. Genetic technique में gene modification, gene manipulation वो सब आ जाता है, artificial genetic change. And non genetic biotechnology में क्या आता है, यूज ऑफ सेल और टिश्यू। हमने एक टेक्निक पढ़ी टिश्यू कल्चर, यहां पर अगार जेल के अंदर हम सेल्स को यूज करके एक पूरा प्लांट ग्रो कर रहे थे, कर रहे थे। तो ये टिश्यू कल्चर टेक्निक कहां आती है, नॉन जेनेटिक Biotechnology में आती है। एंड एक और चीज, production of hybrid seed, hybridisation हमने किया प्लांट में, तो वो प्रोसेस भी नॉन जेनेटिक टेक्निक में आती है। ये ऑब्जेक्टिव में आ सकता है बच्चों, what are non genetic biotechnology techniques, कौन सी होती है, tissue culture and production of hybrid seed. यहां तक की सारी कहानी एकदम क्लियर है, तो चलिए थोड़ा आगे चलते हैं। तो बात करते हैं Benifits of biotechnology, biotechnology से होने वाले फायदे। यहां पर हम स्पेसिफिकली एग्रीकल्चर की बात करेंगे, एग्रीकल्चर में होने वाले फायदे। अब ऐसे बहुत सारे क्रॉप्स हैं, प्लांट्स हैं जिनको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया है, उनके जीन्स को मैनिपुलेट किया गया है, ठीक है। Such crops are called as G M crops, genetically modified crops. And अगर हम ऐसे क्रॉप्स एग्रीकल्चर में यूज करते हैं तो हमें काफी सारे बेनिफिट्स हो सकते हैं, उनके बारे में ही बात करनी है। Number one, it has become possible to increase the per hectare yield.
Hectare is a unit of area and yield मतलब प्रोडक्शन। तो उतने ही एरिया में, 1 हेक्टार एरिया में आप ज्यादा क्रॉप्स प्रोड्यूस कर पाओगे। The crop production per unit area will increase because of biotechnology. मुद्दा समझ रहे हो? Irrespective of limitation of cropland area. मतलब मान लो आपका जो फार्म है, आपकी जो फील्ड है वो बहुत छोटी है, लेकिन उतने ही छोटे से एरिया में भी आप ज्यादा क्रॉप्स ग्रो कर सकते हो। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फायदा है in a country such as India, जहां पे पॉपुलेशन बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती ही जा रही है, डिमांड बढ़ता जा रहा है, तो हमें क्रॉप का प्रोडक्शन भी बढ़ाना पड़ेगा। क्लियर है? दूसरी बात, expenses on disease control have minimized since development of resistant varieties. अब साइंटिस्ट लोग ने ऐसा क्रॉप डेवलप किया, हम्म, ऐसा क्रॉप प्रोड्यूस किया जो बीमार नहीं पड़ता, वो डिजीज रेजिस्टेंट है, ठीक है, it is a resistant variety, बीमार पड़ता नहीं है। तो हमारा expense on disease control, disease control का जो हमारा खर्चा है वो बच जाएगा, ठीक है, पैसा बच रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी बात, due to development of fast fruit setting varieties, ये लोग ने ऐसा प्लांट डेवलप किया जिसको फ्रूट्स फटाफट आते हैं, ठीक है। कुछ प्लांट्स होते हैं जिनको फ्रूट प्रोड्यूस करने के लिए काफी ज्यादा टाइम लगता है, लेकिन हमने क्या किया, उनको जेनेटिकली मॉडिफाई किया, तो ऐसे प्लांट्स पे फटाफट फ्रूट आने लगेंगे, fast fruit setting variety. So the yield per annum has increased. Yield मतलब प्रोडक्शन, एनम मतलब year. The production of fruits per year has increased. अब ज्यादा फ्रूट्स प्रोड्यूस करेंगे तो ज्यादा पैसा मिलेगा, ज्यादा पैसा मिलेगा तो भाई किसको नहीं चाहिए पैसा, सबको चाहिए पैसा। Fair enough. And last point, development of stress resistant varieties which can withstand variable temperature. ये लोग ने ऐसा प्लांट डेवलप किया, कैसा? ऐसा स्ट्रेस रेजिस्टेंट, मतलब मान लो कि टेम्परेचर बहुत ज्यादा बढ़ गया या फिर बहुत ज्यादा कम हो गया, फिर भी हमारा प्लांट मरेगा नहीं, हमारा प्लांट जिंदा रहेगा, बिकॉज हमारा प्लांट कैसा है, स्ट्रेस रेजिस्टेंट। वेरिएबल टेम्परेचर में भी वो जिंदा रह सकता है, स्ट्रेस को मैनेज कर सकता है, सहन कर सकता है। समझ रहे हो मेरी बात? फॉर एग्जाम्पल, अगर वाटर स्ट्रेस आया, हमारे क्रॉप को, हमारे प्लांट को बहुत टाइम तक पानी नहीं मिला, वो डिहाइड्रेट हो गया, पूरी तरह सूख गया, फिर भी वो मरेगा नहीं, वो उस स्ट्रेस को विथस्टैंड करेगा, सहन करेगा, मैनेज कर लेगा, बिकॉज हमारा प्लांट कैसा है, स्ट्रेस रेजिस्टेंट है।
ठीक है। एंड एक बात, चेंजिंग फर्टिलिटी ऑफ सॉइल। अब ये फर्टिलिटी किसके ऊपर डिपेंड करती है? न्यूट्रिएंट्स के ऊपर। अगर सॉइल में न्यूट्रिएंट्स कम हो गए तो फर्टिलिटी कम हो गई। एंड अगर वो फार्मर अनाड़ी है, उसने बहुत ज्यादा केमिकल फर्टिलाइजर डाल दिया तो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, प्लांट अफेक्ट होता है बिकॉज ऑफ एक्सेस फर्टिलाइजर्स। लेकिन अगर हमारा प्लांट स्ट्रेस रेजिस्टेंट है तो वो उस चेंजिंग फर्टिलिटी वाले कंडीशन में भी जिंदा रह सकता है, उस स्ट्रेस को मैनेज कर सकता है, सहन कर सकता है। तो ये सारी ब्यूटीफुल चीजें पॉसिबल है बिकॉज ऑफ biotechnology. एंड और भी चीजें डेवलप हो रही हैं, धीरे धीरे करके आएंगी। आज की कहानी यहीं पे समाप्त करते हैं, लेकिन कहानी खत्म नहीं हुई है, बहुत कुछ बाकी है, बहुत कुछ बताना बाकी है। वो एक एक करके हम अगले लेक्चर में, एक एक लेक्चर में देखते जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन आंसर्स भी मैं इसका Biotechnology का आपको अगले लेक्चर में बताऊंगा। एंड चलो दुनियादारी समाप्त करते हैं, आज का लेक्चर यहीं समाप्त करते हैं। Thank you very much for watching.